ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ग्रह नक्षत्रों की स्थिति लगातार बदलती रहती है, जिसकी वजह से मनुष्य के जीवन में भिन्न भिन्न प्रकार के बदलाव देखने को मिलते हैं। ज्योतिष के जानकारों का ऐसा कहना है कि यदि किसी व्यक्ति की राशि में ग्रह नक्षत्रों की चाल ठीक है तो इसकी वजह से जीवन में शुभ परिणाम मिलते हैं, परंतु ग्रहों की चाल ठीक ना होने के कारण जीवन में एक के बाद एक कई परेशानियां उत्पन्न होने लगती हैं। बदलाव प्रकृति का नियम है और यह निरंतर चलता रहता है। इसको रोक पाना संभव बिल्कुल भी नहीं है। ज्योतिष गणना के अनुसार आज हम आपको कुंभ राशि के बारे में बताने वाले हैं। सुबह से ही आपको अपना मन किसी समझौते के लिए तैयार रखना होगा। कहीं ना कहीं आपको समझौता करना पड़ सकता है। आप कुछ नए मित्र बना सकते हैं। आपका समय अपने मित्रों और जीवन साथी के साथ बीतेगा। किसी काम के सिलसिले में अधिक भागदौड़ करनी पड़ सकती है। आप लोगों के सामने अपनी रचनात्मकता को पेश कर सकते हैं। आप अपने आत्मविश्वास और सकारात्मक सोच के कारण अपने सभी कामों को आसानी से निपटा लेंगे। कई अलग किस्म के लोगों से आपकी मुलाकात हो सकती है। लोगों से मिलने में आपको विशेष रुचि रखनी होगी। आपका स्वभाव थोड़ा जिद्दी हो सकता है। अपनी बातों को दूसरों को समझाने में आप कठिनाइयां महसूस कर सकते हैं। दूसरों की बातों को सुनने की आदत भी आपको डालनी होगी। यात्रा के जरिए आपको अपना कोई दबा हुआ पैसा मिल सकता है। दोस्तों, ऐसे ही महत्वपूर्ण बातें आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को अब भी लाइक करें और भोलेनाथ जी का आशीर्वाद चाहते हो तो कमेंट में जय भोलेनाथ जी लिखना ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल trending rashifal को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं आपका सामान्य राशिफल किस तरह से रहने वाला है उसके बारे में। आपकी मौजूदगी हर उस जगह पर होगी जहां आपकी जरूरत होगी। किसी भी बात के प्रति हाजिर जवाबी आप में होगी। आपके काम थोड़े धीरे होंगे परंतु होंगे जरूर। कोई भी विवाद सामने आने पर आप आसानी से उसका हल निकाल सकते हैं। आपकी सोच में भी कुछ परिवर्तन देखने को मिलेगा। आप कुछ अलग तरह के कामों को कर सकते हैं। आपके आत्मविश्वास में लगातार वृद्धि होती रहेगी। धन लाभ से संबंधित कोई अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है। कोई अतिरिक्त आय होने के योग भी बने हुए हैं। धन के सही प्रयोग के बारे में आप सोच सकते हैं। किसी धार्मिक संस्था को कोई चंदा दे सकते हैं। मन में शांति होने के कारण प्रसन्नता का भाव आप में बहुत तेज होगा। आप अपनी कोई प्रिय वस्तु किसी को दान में दे सकते हैं। आपको अपनी कुछ निजी समस्याओं का समाधान भी मिल सकता है। दोस्तों, ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में अगर बात करें तो नौकरी और व्यापार से संबंधित क्षेत्रों में स्थितियां अब आपके लिए और अधिक बेहतर हो रही है। शुरू होने वाले कामों में आपको सफलता मिलेगी, लेकिन किसी की टोका टोकी से आप थोड़े परेशान हो सकते हैं और आपका मन अधीर हो सकता है। थोड़ा सा धैर्य आपको रखना होगा। स्थितियां अपने आप ठीक हो जाएगी। आप में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होगा। इससे दिन भर आपका मन खुश रहेगा।
आपको कुछ समय अपने मित्रों को भी देना होगा। मित्रों के द्वारा ही आप अपने बहुत से काम पूरे कर सकते हैं। किसी रहस्य को जानने की उत्सुकता लगातार मन में बनी रहेगी। दूसरों की बातें और चुगली करने में आप अपना समय व्यर्थ ना करें। चल रहे प्रेम संबंध और अधिक गहरे हो सकते हैं। आप भावनात्मक तौर पर अपने आप को मजबूत स्थिति में पाएंगे। अगर हम धन राशिफल की बात करें तो अपनी नौकरी या कार्यस्थल में अपनी स्थिति को मजबूत करने और प्रसिद्धि पाने के लिए यह समय बेहतरीन है। अपने नेतृत्व के गुण और प्रबंधकीय क्षमता से आप किसी को भी इम्प्रेस कर सकते हैं। अपनी प्रतिष्ठा को बनाए रखने के लिए ईमानदार, जिम्मेदार और समयबद्ध होने की कोशिश करें। आप किसी मुश्किल में फंस सकते हैं और इससे बाहर निकलना आपके लिए मुश्किल हो सकता है। इस समय आप चिंतित हैं, इसलिए कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय ना ले। किसी भी तरह के अवसाद से बचें और अपना पूरा ध्यान अपने काम की ओर लगाएं। अपने दिल की सुने और अपनी खुशियों के मार्ग को स्वयं बनाएं। अगर हम करियर राशिफल की बात करें तो आप सोचते हैं कि करियर के क्षेत्र में आपके पास कौन कौन से विकल्प हैं, तो ये समय करियर सलाहकार से सलाह लेने का है। उसी तरह अगर आप विद्यार्थी हैं और अपने स्कूल को लेकर उलझन में हैं तो किसी सलाहकार की सलाह अवश्य लें। किसी सही सलाहकार से ली गई सलाह आपको सही दिशा में ले जाएगी। दोस्तों, अगर हम लव राशिफल के बारे में बात करें तो लव लाइफ में आए संकट या इसमें मिले धोखे से आप सामाजिक सर्कल से कट ऑफ करना चाहेंगे, लेकिन भाई बहन या दोस्त आपको इस स्थिति से उबरने में मदद करेंगे। अगर किसी नए रिश्ते की शुरुआत कर रहे हैं तो अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखें और धीरे धीरे कदम बढ़ाएं, सफलता जरूर मिलेगी। समस्याओं से घबराएं नहीं, बल्कि उनका डटकर सामना करें। आपके दिल की ही सुने और उसके बाद ही कोई निर्णय ले। इसमें कोई शक नहीं कि आप अपने दोस्तों को हमेशा पहले स्थान पर रखते हैं और आपको उनकी जरूरत पड़ सकती है। अपने साथी को अपने जीवन के हर निर्णय में शामिल करें, इससे आपको अपनी मंजिल अवश्य मिलेगी। दोस्तों, अगर हम स्वास्थ्य राशिफल की बात करें तो रोड पर चलते समय सावधानी बरतें और कोशिश कीजिए रोड पर चलते समय सावधानी बरतें और बचाव के लिए उपाय भी अपने पास रखें। अगर आप यातायात के नियमों का पालन करेंगे तो किसी तरह की दुर्घटना की होने से बचा जा सकता है। तो दोस्तों, यह थी कुंभ राशि के बारे में। अब बात करते हैं भूलकर भी गलत दिशा में ना लगाए तुलसी का पौधा। घर में तुलसी लगाने से जुड़े हुए हैं ये नियम। हर गुरुवार के दिन तुलसी के पौधे के पास दीपक जलाना शुभ माना जाता है। गुरुवार का दिन विष्णु जी से जुड़ा हुआ है और विष्णु जी को तुलसी बेहद प्रिय है। यही वजह है कि जो लोग इस दिन तुलसी की पूजा करते हैं उन्हें जिंदगी में किसी तरह की परेशानियां नहीं आती है। ज्योतिष शास्त्र में तुलसी के पौधे को बुध ग्रह से जोड़कर भी देखा जाता है। दरअसल इस पौधे का रंग हरा है और बुध ग्रह हरे रंग का प्रतीक होता है। जिन जातकों की कुंडली में बुध ग्रह भारी होता है उन्हें बुधवार के दिन तुलसी का पौधा लगाना चाहिए। तुलसी का पौधा लगाने से ये ग्रह शांत होता है और अनुकूल बन जाता है।
जिन जातकों के विवाह में दिक्कत आ रही है और विवाह नहीं हो रहा है, वो लोग तुलसी की पूजा किया करें। पूजा करते समय तुलसी को सुहागन का सामान भी अर्पित करें। लगातार पांच गुरुवार ये उपाय करने से आपका विवाह जल्द ही हो जाएगा। ग्रहण के दौरान खाना दूषित हो जाता है। हालांकि अगर खाने के अंदर तुलसी का पत्ता डाल दिया जाए तो खाना शुद्ध बन जाता है। इसलिए जब भी ग्रहण लगे तो खाने में तुलसी का पत्ता जरूर डाल दे। तुलसी सेहत के लिए काफी उत्तम माना जाता है। सर्दी, जुकाम और खांसी जैसी आम समस्या होने पर अगर तुलसी की चाय पी जाए तो आराम मिल जाता है। तुलसी का पौधा घर में होने से वास्तु दोष भी खत्म हो जाता है और घर में सुख शांति बनी रहती है। बुरी शक्तियां घर से दूर हो जाती हैं। जो व्यक्ति रविवार के दिन तुलसी के पौधे में कच्चा दूध अर्पित करते हैं और प्रतिदिन शाम को तुलसी के सामने घी का दीपक जलाते हैं, उनके घर में सदा लक्ष्मी जी का वास बना रहता है और धन की कमी कभी भी नहीं होती। इसके अलावा तुलसी को रसोई घर के पास भी रखना शुभ माना जाता है। ऐसा करने से घर की पारिवारिक कलह खत्म हो जाती है। तुलसी को दक्षिण पश्चिम कोने में रखें और हर शुक्रवार को सुबह कच्चा दूध पौधे पर अर्पित करें। ऐसा करने से व्यवहार सही से चलने लग जाता है। तो दोस्तों, यह थे तुलसी के बारे में कुछ नियम। दोस्तों, हर रोज इसी तरह राशिफल रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल trending rashifal को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।